अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी नहीं, बल्कि आज हुआ है ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का एग्ज़ाम। ठीक है, आज है नौ तारीख और आज ही के दिन होना था। और ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है उसका मैं Answer Key तैयार की हूँ। उन सभी का आंसर मैं आप लोगों को बताऊँगी और आप लोगों को एक एक कर कर मिला लेना है कि आप लोग कितना सही किए हैं, और इससे आप लोगों को मालूम चलेगा कि आप वाकई में कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करके आए हैं और आपको ऑब्जेक्टिव में कितना नंबर मिलेगा। और आप लोगों को ये भी मालूम चल जाएगा कि मैं जितना भी मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी आप लोग के एग्जाम से पहले, वही वीवीआई ऑब्जेक्टिव में से आप लोग के एनुअल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोग को हर एक एक क्वेश्चन का आंसर बताऊंगी और आप लोग को मिलाना है कि आप कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर सही टिक कर कर आए हैं। ठीक है, और ईमानदारी के साथ आप अपना मार्क्स पचास में से कितना आया आप हमें ज़रूर बताइएगा। जितना भी मैं मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी ना, देखिए उसमें से कितना पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए बिना देर की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पेपर का सेट जी है, सेट जी है, आप लोगों का कोई भी हो, ए हो, बी हो, सी हो, कोई भी सेट हो, लेकिन क्वेश्चन सभी में एक ही जैसा पूछता है, सिर्फ नंबरिंग चेंज रहता है। जैसे कि सेट जी में जो एक नंबर में सवाल पूछता है वो दूसरे सेट ए बी, ए हो चाहे बी हो या फिर सी हो, दूसरे सेट में मतलब वही सवाल पाँच नंबर पर, दस नंबर पर, ग्यारह बारह, मतलब नंबरिंग चेंज करके पूछता है, बाकी सवाल एक ही रहता है। तो मैं आप लोगों को एक एक कर कर बताती हूँ आंसर, और आप लोग नंबरिंग से मत मिलाइएगा, आप लोग क्वेश्चन से मिलाइएगा। देखिए सबसे पहला सवाल है कि बिशन सिंह किस अफसाना का किरदार है, तो बिशन सिंह जो है वो टोबा टेक सिंह अफसाना का किरदार है। ठीक है, तो आप लोग देखिए अपने सेट में, अगर आप लोगों का जी सेट नहीं है, दूसरा सेट है, ए सेट है, बी है या फिर एफ है, जो कोई भी सेट है, तो उसमें देख लीजिए ये क्वेश्चन कितना नंबर पर दिया गया है। ठीक है, और उसका आप लोग ये ऑप्शन नंबर सी सही टिक लगाए हैं कि नहीं। ठीक है, तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर ए का, क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C Toba Tek Singh. ठीक है, देखिए दूसरा सवाल है कि खाक ऐसी ज़िंदगी पे के डैश नहीं हूँ मैं, तो वो है पत्थर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसे ज़िंदगी के पत्थर नहीं हूँ मैं। तो ये हो गया आप लोग का राइट आंसर। तीसरा सवाल देखिए, ज़वाल की ज़िद क्या होगी, तो ज़वाल का ज़िद होगा वो आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी उरूज। ठीक है, ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है। चलिए चार नंबर सवाल है कि सौगात के मानी क्या है, तो सौगात का मानी होता है तोहफ़ा, गिफ्ट को बोलते हैं सौगात, तोहफ़े को। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। देखिए पाँच नंबर सवाल है कि भारत रत्न क्या है, कुनियत है कि लक़ब है कि उर्फ़ है कि ख़िताब है, बताइए तो। तो ये जो भारत रत्न है ये एक ख़िताब है, option number D is your right answer. ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, बाजीगर का क्या मतलब है, तो बाजीगर का मतलब होता है तमाशा दिखाने वाला। ऑप्शन नंबर बी जो है आप लोगों का सही जवाब हो गया। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन कि मीर एक गज़ल गो शायर है, इसमें लाहका क्या है, मीर एक गज़ल गो शायर है, इसमें लाहका क्या है, ये देखिए उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गो। ठीक है, गो जो है वो एक लाहका है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, इल्म की जमा क्या होगी? तो इल्म की जमा जो है वो है उलूम। Option number B is your right answer. ठीक है, क्योंकि देखिए यहाँ पर मालूम तो होगा नहीं, आलिम तो होगा नहीं, मुअल्लिम भी नहीं होगा, यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का उलूम। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, दर्ज ज़ैल में मुअन्नस लफ्ज़ कौन है? यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़, स्त्रीलिंग शब्द कौन है? तो वो है खुशबू। खुशबू अच्छी है, इसे क्या मालूम चल रहा है कि ये जो खुशबू है वो एक स्त्रीलिंग है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन कि दर्ज ज़ैल में से कौन सी नज़्म अकबर इलाहाबादी की है? ठीक है, दर्ज ज़ैल में से यानी कि निम्नलिखित में से चारों ऑप्शन में से कौन सी नज़्म अकबर इलाहाबादी की है? तो वो है बर्क़ कलीसा। ठीक है, मैं आप लोगों को ये चैप्टर को भी पढ़ाई हूँ और ये भी बताई थी कि ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि मतलब बताइए कि दर्ज ज़ैल में से कौन सी नज़्म अकबर इलाहाबादी की है। और देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है, बर्क़ कलीसा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि दबिस्तान दक्कन के सबसे बड़े गज़ल गो शायर कौन है? ठीक है, दबिस्तान दक्कन के सबसे बड़े गज़ल गो शायर कौन है? तो वो है वली दकनी। ठीक है, फटाफट आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, इनमें से कौन दक्कन का मशहूर शायर थे? इनमें से कौन दक्कन का मशहूर शायर थे? तो वो है नुसरती। ठीक है, option number A is your right answer. Next question बढ़िए, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि इनमें से कौन शायर तरक्की पसंद नहीं है? मतलब इनमें से कौन शायर जो है वो तरक्की पसंद तहरीक में भाग नहीं लिए हैं? तो तेरह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Faiz Ahmad Faiz. ठीक है, हर हर एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग मिलाते चलिएगा ताकि आप लोगों को भी मालूम चले। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि गरेज़ का ताल्लुक किस सिन्फ शायरी से है? ठीक है, तो गरेज़ का ताल्लुक है कसीदा से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, ग़ुलाम अली रासिख का ताल्लुक कहाँ से है? तो ग़ुलाम अली रासिख का ताल्लुक अज़ीमाबाद से है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। ठीक है, आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि गुलजार नसीम क्या है? तो गुलजार नसीम जो है वो एक मसनवी है। ठीक है, और ये मतलब मैं जितना भी वी वी आई ऑब्जेक्टिव आप लोगों को कराई थी उसमें ये सारा जितना भी पूछा गया है ना, इसमें से लगभग क्वेश्चन इसमें आप लोगों को देखने को मिल रहा है। ठीक है, अगर आप मेरा वी वी आई ऑब्जेक्टिव देखे हैं तो ये आप जितना भी क्वेश्चन पूछा गया आप लोग सही सही जवाब लगाए होंगे। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है कि गालिब की वफ़ात कब हुई? तो मिर्ज़ा गालिब की वफ़ात हुई थी अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, संग पैराहन किसकी शायरी का मजमुआ है? ठीक है, संग संग पैराहन जो है वो किसकी शायरी का मजमुआ है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमीक हनफी। अमीक हनफी क्या हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए क्वेश्चन नंबर 19 है कि मुतशायर के लफ्ज़ी मानी क्या है। ये तो मैं आप लोगों को पहले ही बताई थी कि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए पूछ भी दिया है। मुतशायर का लफ्ज़ी मानी होता है बनावटी शायर, ठीक है। तो option number B is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 20 यानी कि 20 है कि मीर अनीस का पूरा नाम क्या है, पूरा नाम बताइए। मीर अनीस का पूरा नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Mir Babar Ali Anees. Option number C आप लोगों का सही जवाब हो गया। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21 है कि उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? तो उर्दू का पहला खाका निगार यानी कि खाका लिखने वाले हैं वो है Farhatullah Beg, option number A. चलिए आगे बढ़िए फटाफट। जितना भी ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को, जितना भी क्वेश्चन का आंसर बता रही हूँ, ये सारा क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा चुकी हूँ, बहुत ही सिंपल सिंपल है। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर 22 है कि नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है? तो नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ जो है वो नाविल से है। ये भी मैं आप लोग को क्वेश्चन कराई थी वी वी आई ऑब्जेक्टिव में और देखिए पूछ भी दिया है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 23 है कि मिट्टी का तेल किसका मजमून है। देखिए ये भी मैं कराई थी आप लोगों को वी वी आई ऑब्जेक्टिव में और ये भी पूछ दिया है। तो मिट्टी का तेल किसका मजमून है जी, आप लोग खुद से भी बताइए। तो इसका क्या हो जाएगा आप लोग का राइट आंसर? ख्वाजा हसन निज़ामी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 24, किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलमबंद की जाए उसे क्या कहते हैं? किसी ख़ास मौजू पर, ख़ास टॉपिक पर अगर कुछ लिखा जाए उसके बारे में तो हम उसे क्या कहते हैं? तो मजमून कहते हैं, ए से निबंध। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 25 है कि अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? तो फ़तूर कहते हैं। फटाफट ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी। देखिए क्वेश्चन नंबर 26 है कि सैयद सुलेमान नदवी की वफ़ात कहाँ हुई? तो सैयद सुलेमान नदवी की वफ़ात हुई थी कराची में, और ये भी मैं बोली थी कि आप लोग का क्वेश्चन पूछा जा सकता है और देखिए पूछ भी दिया है आप लोगों का। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 27 है कि वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई? तो वज़ीर आगा की पैदाइश हुई थी 1922 ईस्वी। Option number A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 28, वज़ीर आगा का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? यानी कि वज़ीर आगा का कौन सा ऐसे यानी कि निबंध आप लोगों के बुक में है, तो वो क्या है? इंशाइया क्या है। इंशाइया क्या है नाम का ये जो मजमून है वज़ीर आगा का लिखा हुआ है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 29 है कि अहमद जमाल पाशा का कौन सा इंशाइया आपके निसाब में शामिल है? ठीक है, यानी कि अहमद जमाल पाशा का कौन सा इंशाइया आप लोगों के बुक में है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, हिजरत। हिजरत नाम का ये जो इंशाइया है अहमद जमाल पाशा की लिखी हुई है। चलिए आगे बढ़िए। अहमद जमाल पाशा का ख़ास अदबी मैदान क्या था? तो उनका ख़ास अदबी मैदान था तंज़ व ज़राफ़त का, ठीक है। आगे बढ़िए, ज़ैल में कौन सा जुमला दुरुस्त है, मतलब आप लोग को बताना है कि कौन सा सेंटेंस सही है। महमूद जाता है, महमूद ने कहा है, महमूद जाए हैं और महमूद कहा है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, तो कौन सा सेंटेंस सही लग रहा है आप लोगों को? तो ये तो गलत ही है, ए नंबर, सी नंबर भी गलत है, डी नंबर भी गलत है। इसका मतलब राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, महमूद ने कहा है, ठीक है। तो इकतीस का ऑप्शन नंबर बी हो गया सही जवाब। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, तुम कहाँ जा रहे हो या किस तरह का जुमला है, ठीक है। तुम कहाँ जा रहे हो, इससे आप लोग को क्या लग रहा है? इससे यही लग रहा है कि इसमें सवाल पूछा जा रहा है, तुम कहाँ जा रहे हो, यानी कि ये सवालिया है, ठीक है, सवालिया जुमला है। तो option number A is your right answer, क्योंकि इसमें सवाल किया जा रहा है कि तुम कहाँ जा रहे हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ। यह बात नामुमकिन है, इस जुमले में साबका क्या है, ठीक है। यह बात नामुमकिन है, इस सेंटेंस में साबका क्या है? तो साबका है आप लोगों का ना, ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए, मैं खाता डैश नामुकम्मल जुमलों को मुनासिब लफ्ज़ से पूरा कीजिए। मैं खाता के बाद क्या लगेगा? है लगेगा कि है लगेगा, हूँ लगेगा कि इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर आप लोगों को इतना इजी तो मालूम ही होगा। चलिए इसका right answer option number C, मैं खाता हूँ, ठीक है। ये तो बहुत ही कोई टू क्लास का स्टूडेंट भी बता देगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस की निशानदेही कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि मुअन्नस कौन है, ठीक है, यानी कि स्त्रीलिंग, तो वो है आबरू, ऑप्शन नंबर सी राइट, ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि इनमें से मुज़क्कर की निशानदेही कीजिए। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि पुल्लिंग कौन सी है, ठीक है। तो मुज़क्कर तो वो है आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी अखबार, अखबार आप लोगों का सही जवाब हो गया। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, अमानत की ज़िद क्या होगी, यानी कि अमानत का उल्टा विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो वो होगा आप लोगों का ख़यानत, ठीक है। आगे बढ़िए, रूह की सिफत क्या होगी? तो रूह की सिफत होगी आप लोगों का रूहानियत, ठीक है। मिलाते चलिए आप लोगों का कितना सही हुआ। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिए, इनमें से कौन सी नज़्म अली सरदार जाफ़री की है? यहाँ पर पूछा गया है इनमें से कौन सी नज़्म जो है वो अली सरदार जाफ़री की है, तो वो है मेरा सफ़र। मेरा सफ़र जो नज़्म है वो अली सरदार जाफ़री ने लिखा है। ये मैं आप लोगों को कराई थी, देखिए क्वेश्चन पूछ भी दिया है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी यानी कि चालीस है कि मिजाज लखनवी की कौन सी नज़्म शामिल निसाब है, यानी कि मिजाज लखनवी की कौन सी नज़्म आप लोगों के बुक में दिया गया है, तो वो है आवारा। और ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को अभी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कराई थी। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए, इनमें से जिलानी बानो के अफसाना का मजमुआ कौन है? ठीक है, इनमें से जिलानी बानो का अफसाना यानी कि कहानी का किताब कौन है, तो वो है आप लोगों का रोशनी के मीनार। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कि जिलानी बानो के वालिद का क्या नाम था, तो जिलानी बानो के वालिद का नाम था अल्लामा हैरत बदायूनी। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को कराई थी, देखिए पूछ भी दिया है, मतलब लगभग क्वेश्चन को पूछा गया है जो मैं आप लोग को कराई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 43 है कि शफ़ी जावेद किस सिन्फ से वाबस्ता है, ठीक है। तो शफ़ी जावेद जो है वो अफसाना से रिलेट करते हैं, उनका संबंध अफसाना से है, वो अफसाना यानी कि कहानी को लिखते हैं। चलिए आगे बढ़िए, नंबर 44 है, यहाँ पर देखिए इनमें से कौन सा अफसाना निगारी शामिल निसाब है, यानी कि आप लोगों को बताना है कि इन चारों में से कौन सा जो है अफसाना आप लोगों के बुक में दिया गया है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी, सलाम बिन रज़ाक जो है वो मतलब इनके अफसाने आप लोगों के बुक में दिया गया है। शौकत हयात का तो अफसाना आप लोगों को पढ़ना नहीं है, ना है ना, ना हसीनुल हक का पढ़ना है, ना अब्दुल समद का पढ़ना है, सलाम बिन रज़ाक का पढ़ना है अफसाना जिसका नाम है इब्राहिम सक्का। तो option number B is your right answer. चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रिसाला तहज़ीबुल अखलाक किसने जारी किया, तो सर सैयद अहमद ख़ान ने जारी किया था। फटाफट आगे बढ़िए, गुबार खातिर का गुबार खातिर का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है, तो गुबार खातिर का ताल्लुक़ जो है वो ख़तूत से है। गुबार खातिर जो है वो ख़त यानी कि लेटर का मजमुआ है, ठीक है। आगे बढ़िए, मौलाना आज़ाद के कितने ख़तूत आपकी किताब में शामिल है, तो वो 3 ख़तूत हैं, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 48 है कि गुबार खातिर किसका मजमुआ है, तो गुबार खातिर जो है वो खतू गुबार खातिर सॉरी गुबार खातिर जो है वो ख़तूत का मजमुआ है, यानी कि लेटर का मजमुआ है। और ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराई थी और देखिए पूछ भी पूछ भी दिया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 49 है कि उर्दू की पहली खुद नविश्त का नाम बताइए। उर्दू की पहली खुद नविश्त का नाम बताइए, तो वो है Kala Pani. Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 50 यानी कि 50 है कि फ़साना अजायब क्या है, तो फ़साना अजायब जो है वो एक दास्तान है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 51 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 51 है कि इनमें नज़्म निगार की हैसियत से किस शायर को तस्लीम किया जाता है, यानी कि इन चारों में से किन को नज़्म निगार की हैसियत से शामिल किया जाता है, तो वो है नज़ीर अकबर आबादी, ठीक है। नज़ीर अकबर आबादी जो है उनको नज़्म निगार की हैसियत से शामिल किया जाता है उर्दू शायर में, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 52 है कि तारीख़ अदब में वली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं, तो वो है शुमाल और जुनूब। Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 53 है कि उर्दू शायरी के अहद ज़र्रे का शायर कौन है, तो वो है वली दखनी। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का सही जवाब हो गया। क्वेश्चन नंबर 54 देखिए, गम अरसद के नाम से क़ता तारीख़ किसने लिखा, तो गम अरसद नाम का ये जो क़ता तारीख़ है वो लिखे थे अता का कवि। Option number D is your right answer, Ataur Rahman Ata Kakvi, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 55 है कि गज़ल का पहला शेर जिसके दोनों मिसरे जो दोनों मिसरों में हम काफ़िया और रदीफ़ होते हैं क्या कहलाते हैं, तो गज़ल के पहले शेर को हम लोग कह, क्या कहते हैं, मैं आप लोगों को कराई थी ये क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर बी मतला कहते हैं।
ये मैं आप लोगों को कराई थी, ठीक है, क्वेश्चन वीवीआई ऑब्जेक्टिव में। तो ये तो जो भी देखा है मेरा वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो वो तो भाई सही लगा कराएगा ही। चलिए क्वेश्चन नंबर 56 है कि उर्दू के पहले मरसिए का नाम बताइए। तो उर्दू के पहले मरसिए का नाम है नौ सरहार। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 57 देखिए, क्वेश्चन नंबर 57 है कि नज़्म गुफ्तगू किसकी लिखी हुई है? तो नज़्म ये जो गुफ्तगू है वो अली सरदार जाफरी की लिखी हुई नज़्म है, ठीक है। फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 58 देखिए, अकबर इलाहाबादी किस तरह के शायर थे? तो अकबर इलाहाबादी जो है वो एक ज़रीफ़ शायर थे, ठीक है, हंसने हंसाने वाले शायर थे। वो ऐसा अपने अपने नज़्म को या फिर अपने शायरी को ऐसे लिखा करते थे कि मतलब उससे हंसी आए, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर एक मिनट देख लूँ, क्वेश्चन नंबर 59, हाँ क्वेश्चन नंबर 59 है कि गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है? तो गज़ल के आखिरी शेर को हम लोग कहते हैं मक्ता, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 60 यानी कि 60 नंबर क्वेश्चन है कि खलीलुर रहमान आज़मी का मजमुआ कौन है? तो खलीलुर रहमान आज़मी का मजमुआ है नया अहदनामा। Option number D is your right answer. Next question देखिए 61 है कि यगाना की वफ़ात कहाँ हुई? एक मिनट, हाँ, यगाना की वफ़ात कहाँ हुई, यानी कि यगाना चंगेज़ी की का इंतकाल, उनकी मौत कहाँ हुई जी? तो वो हुई थी आप लोगों का लखनऊ में, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, चार मिसरों पर मुश्तमिल सिन्फ मुश्तमिल सिन्फ को क्या कहते हैं? तो वो रुबाई कहते हैं। Option number A is your right answer, ठीक है। आगे फटाफट बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर 63 है, मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 63 है कि शायर अपने अशार में असली नाम के अलावा एक मुख्तसर नाम इस्तेमाल करता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे तखल्लुस कहते हैं। शायर जो है अपने शेर में अपना नाम के अलावा एक मुख्तसर, एक ख़ास नाम यूज़ करता है जिसको तखल्लुस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 है कि यगाना चंगेज़ी किसके शागिर्द थे, यानी कि यगाना चंगेज़ी जो है वो किसके स्टूडेंट थे? तो वो थे जगर मुराद मुरादाबादी के। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव यानी कि पैंसठ नंबर क्वेश्चन है कि तशबीब का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ शायरी से है? तो वो है आप लोगों का कसीदा से, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 66 है कि जब किसी गज़ल में एक से ज़्यादा मतला हो तो उसे क्या कहते हैं? तो जब गज़ल में एक से ज़्यादा मतला हो तो उसे हुस्न मतला कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 67 है कि पहाड़ काटने वाले से शायर की क्या मुराद है? तो ये भी मैं आप लोग को भी, भी ऑब्जेक्टिव में कराई थी। तो पहाड़ काटने वाले से शायर की मुराद है फरहाद का, ठीक है। फरहाद को जो है ना पहाड़ काटने वाला कहते हैं। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 68 की तरफ। देखिए, ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं, यह मिसरा किस शायर का है? तो ये जो मिसरा है वो है मिजाज का, मिजाज लखनवी। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 69 है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? तो वो है बाग। 68 नंबर का आंसर क्या हो जाएगा? बाग। आगे बढ़िए, देखिए क्वेश्चन नंबर 69 है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, ठीक है। तो 69 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बाग, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 70 यानी कि 70 नंबर क्वेश्चन है कि खलवत की ज़िद क्या होगी? तो खलवत का ज़िद यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा, अपोजिट वर्ड, वो है जलवत। Option number C is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 71 है कि आब आब करना मुहावरे का मानी क्या होगा? ये उर्दू ग्रामर का है। तो आब आब करने, आब आब करना का ये जो मुहावरा का मानी है वो है शर्मिंदा करना। Option number B is your right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर 73 कि ईमान की ज़िद क्या होगी? तो ईमान की ज़िद होगी आप लोगों का कुफ्र। Option number B is your right answer. ये क्वेश्चन नंबर शायद 72 है, हाँ 72 है, यहाँ पर आप लोगों का आ गया 73, हाँ। चलिए क्वेश्चन नंबर 73 कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान खुल गया, यह मिसरा किसका है? तो ये मिर्ज़ा गालिब का है। मिर्ज़ा गालिब जो है वो अपने आप को बोलते हैं कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, मतलब ऐसा लगा कि स्कूल ही खुल गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 74 है कि मीर अनीस ने किस उम्र में शायरी शुरू की? तो मीर अनीस जो है वो 12 साल की उम्र में शायरी शुरू करना, मतलब शायरी लिखना और पढ़ना शुरू कर दिया था। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 75 है कि जुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, इस मिसरे का शायर कौन है? ठीक है, जुल्फ़ तेरी है मौज जमुना की, यह मिसरे के शायर कौन है, लिखने वाले कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Wali Dakhani. Option number B is your right answer. Next question देखिए, कसीदा का वह कौन हिस्सा है जिसमें गज़ल जैसी सिन्फ पैदा हुई? तो वो है आप लोगों का तशबीब, ठीक है। कसीदे के तस्बीब से जो है ना गज़ल जैसी एक कैटेगरी पैदा हुई थी। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 77 है कि दर्ज ज़ैल में दक्कन का मशहूर शायर कौन है? तो दर्ज ज़ैल में जो दक्कन का मशहूर शायर है वो है आप लोगों का Nusrati. Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 78 देखिए, इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि कौन सा लफ्ज़ मतलब पुल्लिंग है, मुज़क्कर है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? परचम, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 79 कि वर्क की जमा क्या होगी, यानी कि वर्क का जमा प्लूरल वर्ड क्या होगा? तो इसका राइट आंसर आप लोगों का हो जाएगा औराक, option number B. Next question देखिए एटी, अस्सी नंबर की दर्सगाह क्या है? तो दर्सगाह जो है वो एक इसमें ज़र्फ़ है। Option number B is your right answer. Question number eighty one देखिए, बाग़ बहार का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो बाग़ बहार का ताल्लुक दास्तान से है। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का सही जवाब हो गया। चलिए 82 क्वेश्चन नंबर देखिए, बाग़ बहार किस बाग़ बहार किस दरवेश की कहानी से माखूज़ है? तो बाग़ बहार जो है वो चौथे दरवेश की कहानी से माखूज़ है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 83 देखिए, उर्दू की पहली अदबी दास्तान की निशानदही कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को उर्दू की पहली मतलब दास्तान का नाम बता देना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सबरस। सबरस को ना उर्दू की पहली दास्तान माना जाता है। तो ये हो गया आप लोग का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, इनमें से कौन सा मजमुआ मंटू का नहीं है? यानी कि सआदत हसन मंटू का कौन सा इनमें से किताब नहीं है? ठीक है, तो वो है भूले बिसरे गीत। ये जो भूले बिसरे गीत नाम का ये अफसाना है ना, ये शफ़ी जावेद ने लिखा है, ये मंटू का नहीं है। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 85 है कि उर्दू में मुख्तसर अफसाने की सिन्फ कहाँ से आई? तो उर्दू में मुख्तसर अफसाने की सिन्फ आई थी मगरिब से। मुख्तसर अफसाने के दाग बैल का सोहरा किसके सर है? तो वो है आप लोगों का option number C Sajjad Haider Yildirim. ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 87 की तरफ बढ़िए, तरक्की पसंद तहरीक का बाज़ाब्ता आगाज़ कब हुआ? तो तरक्की पसंद तहरीक का मतलब आगाज़ शुरुआत हुआ था आप लोगों का उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी को। Option number C is your right answer. ये भी मैं आप लोग को क्वेश्चन आप बताई थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 है कि मंटू की वफ़ात कहाँ हुई? तो मंटू की वफ़ात यानी कि उनकी मौत हुई थी लाहौर में। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर 89 है कि ईवान गज़ल का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है, किस कैटेगरी से है? तो वो है आप लोगों का नाविल। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 90 यानी कि नाइन्टी, नाविल बारिश संग के मुसन्निफ़ कौन है? तो बारिश संग के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर का नाम है आप लोगों का Jilani Bano. Option number C हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब देखिए 91 नंबर सवाल है कि रजब अली बेग सुरूर कहाँ के बाशिंदे थे? तो वो थे लखनऊ के बाशिंदे थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो गया। इनमें से कौन सी किताब दक्कन में लिखी गई? ठीक है, तो वो लिखी गई थी आप लोगों का किताब नौरस। ठीक है, किताब नूरस जो है वो दक्कन में लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। अब देखिए क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 93 है ना ये, हाँ 93 है। बेदी कब पैदा हुए? तो बेदी पैदा हुए थे उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 94, बेदी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम बताइए। तो बेदी के पहले अफसानवी मजमुए यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम है आप लोगों का ये दाना वदाम, option number C is your right answer. चलिए फटाफट आगे बढ़िए। देखिए क्वेश्चन नंबर 95 है कि दक्कन का कौन मशहूर शायर दिल्ली आया था? तो दक्कन का जो है वली दकनी, जो कि एक मशहूर शायर थे, वो दिल्ली आए थे। आगे बढ़िए फटाफट, क्वेश्चन नंबर 96 नंबर पढ़िए। अली सरदार जाफरी उर्दू के किस अदबी तहरीक के नुमाइंदा शायर हैं? तो अली सरदार जाफरी जो हैं वो तरक्की पसंद तहरीक के एक नुमाइंदा शायर हैं। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 97 है कि वह कौन शायर हैं जिन्हें मुश्किल पसंद कहा गया है? ठीक है, तो वो है आप लोगों का, मतलब मेरे अंदाज से वो गालिब है। ठीक है, क्योंकि इनको मिर्ज़ा गालिब को जो है ना वो सु, सुख सुखनवर कहा गया है। ठीक है, गालिब को क्या कहा गया है? सुखनवर कहा गया है। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है कि गालिब को ही मुश्किल पसंद कहा गया है। तो 97 का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़िए। 98 नंबर सवाल है कि ऐसी नज़्म जिसमें किसी की मौत पर जज्बात का इजहार किया जाए उसे क्या कहते हैं? तो ऐसी कविता जिसमें किसी मौत पर जज्बात का एहसास किया, मतलब जज्बात का इजहार किया जाए तो उसको कहते हैं हम लोग मरसिया। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 99 है कि इनमें से कौन शायर अजीम आबादी नहीं है? ठीक है, तो शाद अजीम आबादी होता है, रासिख अजीम आबादी होता है, नासिख अजीम आबादी होता है, लेकिन यह गाना चंगेज़ी आबादी नहीं ना होता है। तो ये हो गया आप लोगों का option number C right answer. ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। ठीक है, तो आप ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए लास्ट क्वेश्चन है 100 नंबर की ज़िंदगी ए ज़िंदगी किसका शेरी मजमुआ है? यानी कि ज़िंदगी ए ज़िंदगी किसका लिखा हुआ मतलब किताब है, शेर व शायरी का किताब है। तो 100 का राइट आंसर क्या हो जाएगा आप लोगों का? ऑप्शन नंबर सी खलीलुर रहमान की। तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। तो ये था आप लोग के क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का Answer Key, जो कि आप लोग का आज एग्जाम था और उसका Answer Key मैं आप लोगों को डाल दी। आप लोग मिला लिए कितना आप लोगों का सही आंसर हुआ, आप लोग हमें ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। आप लोग के एग्जाम में जितना भी क्वेश्चन पूछा गया है ना, मैं जितना भी वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी आप लोगों को, उसी क्वेश्चन में से पूछा गया है। ठीक है, सोचिए मैं कितना वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को कराई थी, और इसीलिए मैं आप लोग को बार बार बोल रही थी कि एग्जाम के रात ये वीडियो देख कर जाना। और जो भी स्टूडेंट मेरा वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो देखा होगा और रात को देख कर गया होगा सुबह में एग्जाम देने के लिए, वो तो आ, मतलब ऑब्जेक्टिव में तो सही सही टिक लगा कर आया होगा, क्योंकि सिंपल सिंपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है और जो मैं आप लोगों को गेस क्वेश्चन कराई थी वही क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए इसी के लिए मैं वीडियो बनाई थी कि आप लोग मिला ले कि आप लोगों का कितना सही हुआ है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।